हेलो दोस्तों, ऑनलाइन एग्जाम्स ट्यूटोरियल्स पे आपका स्वागत है। आज इस वीडियो लेक्चर में हम Haryana constable 2021 के Exam Pattern and Syllabus को डिस्कस करेंगे और साथ में यह भी जानेंगे कि इस एग्जाम की तैयारी हमें किस प्रकार करनी है। और एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी है इस एग्जाम को लेकर, जो कि मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। पहले Exam Pattern को देख लेते हैं। देखिए, इस एग्जाम को तीन फेज में कंडक्ट कराया जाएगा। पहला होगा आपका नॉलेज टेस्ट, दूसरा आपका फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट और तीसरा आपका physical measurement test. Knowledge test को जो वेटेज दिया गया है वो 80% दिया गया है, बाकी 10% एडिशनल क्वालिफिकेशंस को और 10% मिसलेनियस को। इन दोनों चीज़ों को मैं आपको आने वाली स्लाइड्स में अच्छे से डिस्कस करके बताऊंगा। तो पहले देख लेते हैं नॉलेज टेस्ट। ये जो आपका नॉलेज टेस्ट है, या तो ये ऑनलाइन मोड में कंडक्ट होगा या फिर ओ एम आर बेस्ड, जिसको हम ऑफलाइन मोड भी कह देते हैं जनरल भाषा में। अब जो टेंटेटिव डेट इस एग्जाम को कराने की रखी गई है वो 27 और 28 मार्च रखी गई है, लेकिन अभी तक यह डेट फाइनल नहीं हुई है। यह एक टेंटेटिव डेट है, नोटिफिकेशन में भी यही डाला गया है कि यह एक टेंटेटिव है और आयोग के पास यह फ्लेक्सिबिलिटी है कि वह इस डेट को चेंज भी कर सकता है। बाकी जब तक आपके एडमिट कार्ड नहीं आ जाते तब तक कोई भी डेट की श्योरिटी नहीं है। एग्जाम में आपको 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे, जिसमें हर एक क्वेश्चन को इक्वल मार्क्स दिए गए हैं, जो कि है 0.8, यानी कि आपका जो टोटल रिटन एग्जामिनेशन होगा वो 80 मार्क्स का होगा। इसके लिए आपको 90 मिनट दिए जाएंगे और कोई भी नेगेटिव मार्किंग इस एग्जाम में नहीं है। तो अगली चीज़ है फिर ये एडिशनल क्वालिफिकेशन, जिसका 10% वेटेज रखा गया है, वो किस प्रकार है। देखिए, एजुकेशन में आपको मैक्सिमम 7 मार्क्स दिए जाएंगे। 4 मार्क होंगे आपके जो कैंडिडेट ग्रेजुएट हैं और 3 मार्क एडिशनल उनके जो कैंडिडेट पोस्ट ग्रेजुएट हैं। अब एनसीसी कैंडिडेट जो हैं, जिनके पास ए सर्टिफिकेट है उनको 1 नंबर दिया जाएगा, जिनके पास बी सर्टिफिकेट है उनको 2 नंबर दिए जाएंगे और जिनके पास सी सर्टिफिकेट है उनको फुल 3 नंबर दिए जाएंगे। यानी कि एडिशनल क्वालिफिकेशन जिसमें एजुकेशन और एनसीसी आती है, इसका मैक्सिमम वेटेज होगा 10 मार्क्स या फिर 10%। आगे मिसलेनियस 10% वेटेज, जिसमें 5 नंबर उन कैंडिडेट को दिए जाएंगे जिनके माता-पिता, स्पाउस, ब्रदर, सन किसी भी प्रकार के सरकारी नौकरी में नहीं है, चाहे वो किसी स्टेट गवर्नमेंट की जॉब हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब हो, किसी सरकारी department, board, corporation, company, statutory body, commission या अथॉरिटी जो कि गवर्नमेंट से संबंधित हो, इसमें नहीं होना चाहिए, तभी उसको 5 नंबर मिलेंगे। अगले 5 नंबर रखे गए हैं विडो के लिए, या फिर ऐसा कोई कैंडिडेट जो कि पहली या दूसरी संतान है और इनके पिता की मृत्यु 42 साल की एज से पहले हो गई है, या फिर जिस समय उनके पिता की मृत्यु हुई उस समय उस कैंडिडेट की उम्र 15 साल से कम थी, तो उनको भी ये 5 नंबर दिए जाएंगे। अगले 5 नंबर रखे गए हैं डीनोटिफाइड ट्राइब्स के लिए, जैसे कि विमुक्त जाति, टपरीवास जाति या फिर कोई नोमेडिक ट्राइब हरियाणा की, जो कि शेड्यूल कास्ट या फिर बैकवर्ड क्लास नहीं होनी चाहिए।
अगले जो आठ नंबर हैं ये रखे गए हैं एक्सपीरियंस के लिए। वो कैंडिडेट जो कहीं पे एडहोक पे काम कर रहे हैं या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम कर रहे हैं, उनको पर ईयर आधे नंबर के हिसाब से ये मैक्सिमम आठ नंबर दिए जाएंगे, यानी कि पूरे आठ नंबर प्राप्त करने के लिए आपके पास टोटल सोलह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और जिन कैंडिडेट का एक्सपीरियंस छः महीने से कम होगा उनको कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा। चलिए अब आते हैं सिलेबस पे, जिसमें सबसे पहले है जनरल स्टडीज़ या फिर जिसको हम आम भाषा में जीके भी बोल देते हैं। इसमें आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंडियन पॉलिटिक्स से यानी भारतीय राज व्यवस्था से, हिस्ट्री से, ज्योग्राफी ऑफ our country से, वर्ल्ड ज्योग्राफी से, आर्ट एंड कल्चर से, फैक्ट्स अबाउट हरियाणा या फिर जिसको हम हरियाणा जीके भी आम भाषा में बोल देते हैं, इंडियन नेशनल मूवमेंट से, इंडियन इकोनॉमी से, इकोनॉमी ऑफ हरियाणा से, नेशनल एंड इंटरनेशनल इवेंट जिसको हम करंट अफेयर से जोड़ के देख सकते हैं, और डेट इवेंट्स जो भी इंपॉर्टेंट डेट इवेंट्स होते हैं उनसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, author of books and awards, इन सबसे भी रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आते हैं जनरल साइंस पे, जिसमें आपको साइंस के बेसिक कंसेप्ट पूछे जाएंगे जो कि मेनली टेंथ लेवल तक के होंगे, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, स्पेस साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, टेक्नोलॉजी जो भी नई करंट अफेयर या इंटरनेशनल न्यूज़ में या नेशनल न्यूज़ में चल रही होगी उससे होंगे, और इन्वायरमेंट साइंस से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को भी आपके सिलेबस में रखा गया है, जिसमें क्वेश्चन बन सकते हैं इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट से, क्रॉपिंग पैटर्न से, soils, food production, plantation of crops, vegetables, horticulture, type of agriculture, livestock population, उनका सेंसस, उनके मैनेजमेंट से, एनिमल वेलफेयर से और एनिमल ब्रीडिंग से। एनिमल ब्रीडिंग भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है क्योंकि इसके बहुत सारे इंस्टीट्यूट हरियाणा में स्थापित हैं, जैसे कि करनाल। कंप्यूटर एप्टीट्यूड को भी आपके सिलेबस में रखा गया है, जिसमें क्वेश्चन होंगे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, application and use of computer in different field यानी कि उनका एप्लीकेशन पार्ट, डाटा कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग से, इंटरनेट सर्फिंग से, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या फिर जो भी माइक्रोसॉफ्ट के दूसरे सॉफ्टवेयर जो विंडो से रिलेटेड होते हैं उनसे भी क्वेश्चन बनेंगे, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर से भी क्वेश्चन आपके पास आएंगे और प्रोग्रामिंग से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर आता है आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी, जिसको हम आम भाषा में मैथ्स बोल देते हैं। इसमें आपके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो होंगे नंबर सिस्टम से, एवरेज औसत से, रेट ऑफ इंटरेस्ट जिसमें आपसे सी आई और एस आई से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रेशियो एंड प्रपोर्शन पूछा जाएगा, S C F L C M आएगा, मिक्सचर एलिगेशन से क्वेश्चन आएंगे, प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट से क्वेश्चन आएंगे, स्टैटिस्टिक भी टॉपिक में रखा गया है और ये टॉपिक थोड़ा हटके है जो कि हम स्टेट एग्जाम और एसएससी जैसे एग्जाम की तैयारी करने वाले बच्चे ज़्यादातर नहीं पढ़ते क्योंकि उनके सिलेबस में ये टॉपिक नहीं होता, तो इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। टाइम वर्क डिस्टेंस से क्वेश्चन आएंगे और परसेंटेज से क्वेश्चन होंगे। रीजनिंग के जो आपके क्वेश्चन होंगे वो होंगे अल्फा न्यूमेरिक सीरीज से, अल्फ़ाबेट पजल से, कोडिंग डिकोडिंग से, डायरेक्शन टेस्ट से, ब्लड रिलेशन से, वर्ड अरेंजमेंट से, सिलोजिज्म से, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से क्वेश्चन आएंगे, डाटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन होंगे, सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन होंगे। अब आखिर में आता है लैंग्वेज टेस्ट। देखिए लैंग्वेज में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंग्लिश लैंग्वेज से और हिंदी लैंग्वेज से। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस एग्ज़ाम की तैयारी हम कैसे करें, इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कैसे करें। तो सबसे क्रूशियल चीज़, इस सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इस एग्जामिनेशन में है इस एग्ज़ाम की जीके। नियरली फिफ्टी परसेंट जो आपके क्वेश्चंस आएंगे रिटन एग्जामिनेशन में वो जीके से होंगे। बाकी फिफ्टी परसेंट में आपका कवर होता है मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और हिंदी। तो यानी सबसे क्रूशियल होती है जीके। मैथ और रीजनिंग में अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, खासकर मैथमेटिक्स में, तो सबसे पहले आपको सिलेबस ढंग से करना है सारा का सारा। उसके बाद की है practice. Practice is the key. जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज़ की और अच्छी बुक्स के जो क्वेश्चंस हैं वो बुक्स भी हम आपको रिकमेंड कर देंगे आने वाले कोर्स में इस चैनल पे ही। और रीजनिंग में आपको केवल अगर आप थोड़ा भी शार्प है रीजनिंग के क्वेश्चंस में, थोड़ा भी आपका माइंड काम करता है, तो आपको सिलेबस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा आप एमसीक्यूज भी लगा सकते हैं। सीधे आप पूरा प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज जो भी एसएससी में पूछे गए हैं, एचएसएससी में पूछे गए हैं, किसी भी एग्जाम में, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम हो, चाहे वो ग्राम सचिव का एग्जाम हो, जो भी एचएसएससी या एसएससी एग्जाम कराती है, उनमें जो रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, केवल आप उनकी अपने हाथों से एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए तो आप रीजनिंग में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अब इंग्लिश और हिंदी दोनों के दोनों लैंग्वेज है, और लैंग्वेज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है रूल्स। आप एक बार इनके रूल्स अच्छे से पढ़ लेंगे तो उसके बाद क्वेश्चंस को लगाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज की एक बार प्रैक्टिस करेंगे, रूल्स अच्छे से पढ़ेंगे, दोनों के दोनों सेक्शन बहुत अच्छे से हो जाएंगे। मेन चीज़ आती है जीके। जैसे कि मैंने आपको पीछे अभी सिलेबस में बताया, सिलेबस काफ़ी वास्ट है। अब हम एचएसएससी की डेट्स लेकर अगर चलें, एचएसएससी बोलता है कि सत्ताईस अट्ठाईस मार्च को हम पेपर कराएंगे, तो यानी आज से लगभग हमारे पास बचते हैं दो मंथ। अब दो मंथ में हमें इतना वास्ट सिलेबस करना है तो काफ़ी मुश्किल टास्क है। लेकिन इसके लिए अगर हम स्मार्ट स्टडी करें, स्मार्ट स्टडी में क्या आता है, हम लिमिटेड पढ़ेंगे, लिमिटेड पढ़ाई करेंगे लेकिन इफेक्टिव पढ़ाई करेंगे। जो बच्चे पहले से ही गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, काफ़ी तीन चार साल से एग्जाम को दे रहे हैं, उनको ये सब चीज़ पता होती है। लेकिन सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, उनको नहीं पता होता कि क्या चीज़ एलिमिनेट करनी है पढ़ते हुए। वो एक तरफ से बुक उठाते हैं और पढ़ते चले जाते हैं, टाइम वेस्ट ज़्यादा होता है, नंबर कम बनते हैं। तो उसके लिए ज़रूरत होती है गाइडेंस की। गाइडेंस आपको प्रोवाइड कराया जाएगा इस चैनल पे पूरा। जो भी आपको समस्या होगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछिए, जो भी आपको दिक्कत आ रही है आपको उसका हल बताया जाएगा। और साथ के साथ जो हमारे कोर्स यहाँ पे डिज़ाइन हम करेंगे, सभी के सभी जीके के टॉपिक जो मैंने आपको बताए, ये सारे के सारे टॉपिक आपको यहाँ पे पढ़ाए जाएंगे।
और आपको उस तरीके से पढ़ाए जाएंगे कि आप लिमिटेड पढ़ाई करें और आपके इफेक्टिवली मार्क्स इंक्रीज हो। अब सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या आ रही है आज के समय पे, जो यूट्यूब पे लेक्चर्स हैं, जो अच्छे टीचर्स हैं, जो अच्छे चैनल्स हैं, उन्होंने ज़्यादातर अपना कोर्स पेड कर दिया है। तो स्टूडेंट्स जो फीस पे नहीं कर सकते उनकी, उनको सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है क्वालिटी स्टडी में। और जो गांव देहात में हमारे कोचिंग सेंटर्स होते हैं उनमें भी स्टडी का जो लेवल है वो इतना अच्छा नहीं होता। तो इस चैनल पे हमारा मेन मोटिव यही है कि हम आपको क्वालिटी स्टडी प्रोवाइड कराएं। और सबसे मेन चीज़ होती है इसमें एक्सपीरियंस। जैसे कि मैं आपको लेक्चर यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा और नीतीश आपको लेक्चर यहाँ पे प्रोवाइड कराएगा। हमें काफ़ी वास्ट एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट एग्जामिनेशन का। मैं खुद एक ऑफिसर रैंक पे काम कर रहा हूँ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, तो मुझे पता है कि किस तरीके से एग्ज़ाम के लिए पढ़ाई की जाती है, किस तरीके से हम इफेक्टिवली उस चीज़ को फ्रेम में ला सकते हैं, क्योंकि हमने भी इस दौर को देखा है, तीन चार साल हमने भी स्टडी की है, काफ़ी कुछ सीखा है। तो मैं चाहता हूँ कि ये सब चीज़ें आपके साथ भी शेयर की जाएँ और मेरे जैसे जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं जिनको शुरू शुरू में दिक्कत हुई थी एग्ज़ाम्स को पढ़ने में, क्लियर करने में, तो उनकी मैं हेल्प कर सकूँ। और यही हमारे चैनल का मेन मोटिव है। तो जो भी आपको कोर्स यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आपसे कोई भी फीस किसी भी चीज़ की नहीं ली जाएगी। चाहे हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करें, चाहे हम आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करेंगे, चाहे हमको हम आपको कोई भी लेक्चर प्रोवाइड करेंगे, किसी भी चीज़ की आपसे कोई भी फ़ी नहीं ली जाएगी, सब चीज़ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। तो मेनली आपको आपकी पढ़ाई पे कंसंट्रेट करना है। इधर हमारे से गाइडेंस लीजिए, पढ़ाई कीजिए, सिलेबस कंप्लीट कीजिए, और बाकी हम आगे आगे आपको जि, जिस तरीके से हमारा सिलेबस आगे बढ़ेगा हम आपको आगे आगे उसी तरीके से आपको गाइडेंस देते चले जाएंगे। तो इसी नोट पे हम इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। तो आप अपना ध्यान रखिए और मिलते हैं अगले लेक्चर में जल्दी ही।